नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि जो भी बिहार आईटीआई गवर्नमेंट वाला जो भी छात्र छात्राएं ने दिया है जो कि इस बार एग्जाम, तो उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। और काफ़ी दिन से वो वेट कर रहे थे कि उनका एग्ज़ाम तो हो चुका है और हमारा कब से जो कि रिजल्ट आएगा। तो मैं उनको बताऊंगा कि फाइनली उनका जो कि रिजल्ट जो कि आज जारी कर दिया गया है बिहार आईटीआई के तरफ से। जो कि आप जो भी छात्र छात्राएँ एग्ज़ाम दिए हैं जो कि, तो उनका रिजल्ट आज फाइनली जारी कर दिया गया है। काफ़ी दिन से आप वेट कर रहे थे कि हमने तो एग्ज़ाम दे दिया है और हमारा अभी तक रिजल्ट आया नहीं है, आया भी है तो कितना आया है कैसे पता चलेगा। और आपको फाइनली इस वीडियो के बारे में हम पूरा अपडेट देते रहेंगे आईटीआई के बारे में कि कैसे आपको कॉलेज चूज करना है, कैसे आपको जो कि इसमें एडमिशन कराना है, कितना फ़ी लगेगा, सारा चीज़ आपको क्लियर ही करने वाला है, कितना इसका रैंक कार्ड है। तो आपका बिहार आईटीआई का रैंक कार्ड जो कि जारी कर दिया गया आज काफ़ी दिन के बाद, और आप अपना देख सकते हैं कि रैंक कार्ड कितना आया है, उसके अनुसार आप अपना कॉलेज चूज कर सकते हैं। तो इसके बारे में फाइनली फुल वीडियो बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको देखना है कि आपका बिहार आईटीआई जो भी छात्र एग्जाम दिए हैं तो उनको कैसे चेक करना होगा। पहले नंबर तो आपको कोई एक ब्राउजर खोल लेना होगा और आपको लिखना होगा सरकारी जॉब डॉट कॉम फाइंड। तो यहाँ आपको लिख देना होगा सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम। आपको करने के बाद आपको बहुत सारे यहाँ वेबसाइट आ जाएंगे। तो आपको फर्स्ट में यहाँ आपको एक वेबसाइट मिल जाती है सरकारी जॉब दो हज़ार बाईस सरकारी जॉब। तो आपको फाइनली क्लिक कर देना होगा। आया तो इस तरह से आपको आएगा, जो कि आपको लिखेगा सरकारी जॉब, इंग्लिश में आपको लिखेगा सरकारी जॉब फाइंड डॉट कॉम आपको लिखेगा। तो इससे आपको घबराना नहीं है, उस पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए हम इस पर ऊपर वाले पर क्लिक कर देते हैं। जिसे क्लिक करते हैं तो यहाँ आपको बहुत सारे जो कि रिलेटेड आ जाते हैं जॉब के बारे में। तो हमें आईटीआई बिहार आईटीआई का जो कि रिजल्ट रैंक कार्ड देखना है, जो कि आज फाइनली जारी कर दिया गया है। तो इसे हम स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर आ जाते हैं। आने के बाद आपको क्या करना होगा, पहले नंबर इसका हेडिंग देख लेना होगा। आपको हेडिंग में देखने के लिए मिल जाती है जो कि जो कि आपको हेडिंग में मिल जाती है, देख सकते हैं आपको जो कि रिजल्ट, ये रिजल्ट के एक ऑप्शन मिलती है। तो आपको रिजल्ट वाले पर आ जाना है और आपको यहाँ दूसरे नंबर पर मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, तीसरे नंबर पर आपको देखने के लिए मिल जाती है Bihar ITI card result score card. Score card मैं आपको बताना चाहता हूँ फिर से, Bihar ITI card result score card आपको इस तरह से आ जाती है। तो आपको फाइनली इसी पर क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम यहाँ से क्लिक कर देते हैं। जैसे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं इस तरह से आपका आ गया। स्क्रॉल करते हैं नीचे की ओर आ जाना है, तो आपको सबसे नीचे आ जाना है। आते हैं तो आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाती है जैसे डाउनलोड रिजल्ट स्कोर कार्ड, नीचे मिल जाती है download result notice, download admit card, apply online आपको मिल जाती है। तो इन सब पर नहीं जाना है, सबसे आपको ऊपर में ही एक मिल जाती है ऑप्शन, ई वाले पर आपको क्लिक कर देना है डाउनलोड रिजल्ट स्कोर कार्ड। तो इस पर हम क्लिक कर देंगे। जिसे क्लिक करते हैं तो अब आपको मैं बताना चाहता हूं कि आपके पास दो चीज़ यहाँ होना चाहिए। पहले नंबर तो आपको रोल नंबर होना चाहिए और नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ भरना है और उसके बाद शो रैंक वाले पर क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हमारे पास जो कि हम यहाँ रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ भर देते हैं और आपको दिखाते हैं। रोल नंबर भर दिए और यहाँ हमने अपना 12 मार्च 2003 यहाँ हम अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दिए। उसके बाद हम यहाँ रैंक शो पर क्लिक कर देंगे, शो रैंक पर। तो चलिए हम यहाँ क्लिक कर देते हैं। जैसे ही क्लिक करते हैं तो हमारा ये फाइनली देख सकते हैं जो कि डाउनलोड होकर आ चुका है। और हम आपको जूम करके दिखाना चाहता हूँ कि ये क्या कर रहा है पूरा आपको अच्छे से। पहले नंबर आपको पूरा मिल जाती है ऊपर में रोल नंबर, दूसरे बाद रजिस्ट्रेशन नंबर आपको देखने के मिल जाती है और किन के नाम पर ये कैंडिडेट का नाम मिल जाती है जिनका नाम है रामाकांत कुमार। उसके बाद उनका पिता का नाम मिल जाती है राम नारायण सिंह, उनका माता का नाम मिल जाती है जगीता देवी। उसके बाद ये ओबीसी में आते हैं, मेल है, डेट ऑफ बर्थ मिल जाती है और इनका फाइनली जो कि यहाँ रैंक कार्ड मिल जाती है। देख सकते हैं कैटेगरी रैंक, इनका कितना अच्छा खासा रैंक आ चुका है जो कि अब इनका एडमिशन हो सकता है। उसके बाद देख सकते हैं एक हज़ार इकसठ चार सौ अट्ठाईस इनका रैंक आया हुआ है। उसके बाद आपको यहाँ सर्च अगेन पर क्लिक कर देना है। जिस ही सर्च अगेन पर क्लिक करते हैं तो आप इस तरह से बैक आ जाएंगे। तो आपको इसी तरह अपना रैंक कार्ड डाउनलोड करके आपको देख लेना होगा कि कितना आपका रैंक कार्ड आया है। रैंक पर ही आपका जो कि एडमिशन होगा किसी भी कॉलेज में, आईटीआई गवर्नमेंट कॉलेज में। अगर आपका अच्छा खासा रैंक आता है तभी आप जो कि किसी में एडमिशन करा सकते हैं। ये सिर्फ आपका रैंक है, उसके बाद फिर आपको रिजल्ट आएगा, तब उसके बाद आप जो कि कॉलेज चूज कीजिएगा कि हमके किस किस कॉलेज में हमें जाना है, कहाँ कहाँ हमें जो कि रहना है, और उसके बाद फिर वहाँ से सेलेक्ट होता है। तो इसी तरह हमारी दी हुई जानकारी अगर अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इसी तरह अगले नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक बाय बाय।